चलिए जी, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है इम्यूनोग्लोबुलिन्स isotypes, यानी हम एंटीबॉडीज़ या इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो हम पढ़ रहे थे, हम उसकी टाइप्स आज लोग देख हम लोग आज देखेंगे कि उसकी टाइप्स कौन कौन सी हैं। मैं ज़रा रिवीजन करा देता हूँ कि हमारी डायग्राम क्या थी, हम उसको कैसे लेके चल रहे थे और आज का हमारा टॉपिक क्या है। देखिए, हम लोग देखते थे कि बाहर से कोई भी antigen आया तो उसको कौन इंगल्फ करता था? आपका मैक्रोफेज। मैक्रोफेज के अंदर वो इंटर होती थी, मैक्रोफेज इसको प्रोसेस करता था, प्रोसेस करने के बाद एमएचसी क्लास वन या टू के जरिए एक्सप्रेस करता था और उसको कौन पकड़ लेता था? आपका T cell. T cell activate हो जाता था, या तो टी सेल कोशिश करता है कि वो खुद जो है ना इसको किलिंग करने की कोशिश करता था टी हेल्पर सेल वन के जरिए या टी हेल्पर सेल सेवनटीन के जरिए, एक और टाइप टी रेगुलेटरी सेल भी थी, या सी डी एट सेल के जरिए भी। या फिर ये क्या करता था, टी हेल्पर सेल टू की मदद से बी सेल से क्या लेता था, हेल्प लेता था, और बी सेल जो कि बेबे सेल्स थे वो फिर क्या बन जाते थे, plasma cells, और plasma cells क्या करते थे फिर आपकी एंटीबॉडीज बनाते थे, ठीक है, और एंटीबॉडीज जाके आपके इस पैथोजन की किलिंग करती थी। अब कल हमने देखा था कि ये एंटीबॉडी जो बनती है इसकी स्ट्रक्चर कैसे होती है और इसके functions क्या क्या होते हैं और ये जो बनती है कैसे बनती है, वो हमने कल detail में देखा था। आज हम लोग देखेंगे कि ये जो एंटीबॉडी बनती है ये पांच टाइप्स की बनती है और वो पांच टाइप्स कौन कौन सी होती हैं, उनमें डिफरेंस क्या होता है वो और उनकी चीज़ें किस तरह होती है, आज हमने उनको detail में देखना है, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक है इन एंटीबॉडीज या इम्यूनोग्लोबुलिन्स की जो टाइप्स हैं वो कौन कौन सी हैं, उनके functions कैसे हैं और वो functions कैसे परफॉर्म करती है, ठीक है। तो ये पांच टाइप्स होती हैं। इसकी याद करने का तरीका क्या है कि अगर आपको पांचों याद नहीं हो रही तो देखिए I G G, I G A, I G M, I G D and I G E. अगर आपको भूल जाती हैं कि आपको दो तीन याद रहती है, पता नहीं चौथी पांचवी कौन सी थी, तो सिंपल याद करने का तरीका मैंने पहले बताया हुआ है कि दो तो इस तरह याद कर लें, फोर जी ई से, ठीक है, दो इस तरह याद हो गई, बाकी एक फाइव ए वाली थी ना, वो जो अरेबिक में फाइव लिखते थे, बाकी कितनी बचती हैं, दो, और दो कौन सी हैं, I G M and I G D, I G M and I G D. और मैंने कहा था IgM मासूम है, ये बेबे सेल्स के पास IgM मतलब सरफेस पर कौन सी होती है, IgM होती है, और IgD भी कहाँ होती है, सरफेस पर होती है, ठीक है। तो आपने ये पांचों टाइप्स के नाम इस तरह याद रखने हैं, इंशाअल्लाह ताला ये आपको नहीं भूलेंगे, ठीक है। अब इन पांचों टाइप्स में से जो इंपॉर्टेंट है वो सबसे पहले सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है usmle के हवाले से आपकी IgG है, फिर उसके बाद IgM है, फिर उसके बाद आपकी IgA है, फिर उसके बाद आपकी IgE है। ये इसका सीक्वेंस है इंपॉर्टेंट का, ठीक है। IgG सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फिर IgM इंपॉर्टेंट है, फिर IgA और IgE, IgD कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम इसको ज्यादा डिटेल में देखते भी नहीं होते क्योंकि इसका फंक्शन अभी तक क्लियर नहीं है कि इसका बेसिकली फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो ये पांच टाइप्स होती हैं। हम सबसे पहले देखते हैं IgM को। ये हम IgM को देखते हैं कि आपकी IgM क्या होती है। IgM मौजूद कहाँ पे होती है आप लोग बताएं, अभी मैंने बताया है बी सेल्स की सरफेस पर। ये बी सेल्स है तो ये बी सेल बेबे सेल होते हैं, तो ये मासूम होते हैं, तो इनकी सरफेस पर कौन सी होती है आपकी IgM मौजूद होती है। उसके बाद acts as receptors for antigen, ये कौन सी आपकी वो एंटी एंटीबॉडी थी जो रिसेप्टर BCR के तौर पर काम कर रही थी? जरा याद करें, पीछे हमने पढ़ा था कि BCR IgM होती है जो ऊपर से कोई भी आपकी जो antigen आती है वो इसके साथ लिंक करती थी। याद करें जरा, बी सेल के एक्टिव होने के दो तरीके होते थे, एक तो वो टी सेल डिपेंडेंट थी और एक टी सेल इंडिपेंडेंट। जो टी सेल इंडिपेंडेंट थी आपका ऊपर से पॉलीसेकेराइड आता था, क्या आता था? पॉली, याद है? वेरी गुड, पॉलीसेकेराइड आता था और ये BCR IgM के इसको क्या करती थी, पकड़ती थी और अंदर इसको क्या करती थी, एक्टिव करती थी। तो रिसेप्टर आपकी एंटीबॉडी कौन सी होती है? IgM, यही है ना रिसेप्टर। BCR का मतलब होता है बी सेल रिसेप्टर, तो ये रिसेप्टर है ना IgM, IgM receptor होती है जो बी सेल की सरफेस के ऊपर लगी होती है और ये antigen के लिए एज ए रिसेप्टर काम करती है। ये बात समझ आ गई है? ये पहली बात इसकी यही होगी कि ये रिसेप्टर के तौर पर काम करती है और इसकी सरफेस के ऊपर मौजूद होती है। दूसरी चीज होती है, कल हमने पढ़ा था कि जो एंटीबॉडीज बनती हैं उसकी हमने कहा था कि एक कोई भी एंटीबॉडी उसके दो हिस्से होते हैं चेन के, एक हैवी चेन होती है और एक सॉरी हैवी चेन और लाइट चेन दो होती हैं, और उसमें जो है ना उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक उसका वेरिएबल रीजन होता था, एक उसका कांस्टेंट रीजन होता था। अब वेरिएबल रीजन को आप छोड़ दें, जो कांस्टेंट रीजन होता था वहां पे एफसी पोर्शन होता था, ठीक है। आप लोगों ने लेक्चर लिया था पीछे वाला, जिन्होंने लिया था उनको इजीली समझ आएगा, जिन्होंने नहीं लिया उसको थोड़ा सा मैं इसीलिए उन लोगों के लिए थोड़ा सा रिपीट करने की कोशिश कर रहा हूं थोड़ा सा, कि देखें मैं रिपीट कर रहा हूं। एंटीबॉडी की दो चेन्स होती हैं, इस तरह होती है ना आपकी एंटीबॉडी, इस तरह उसकी दो चेन्स होती हैं, एक हैवी चेन होती है और एक उसकी लाइट चेन होती है। अब जो हैवी चेन होती है उसके मजीद दो पार्ट्स होते हैं, एक वेरिएबल रीजन होता है और एक कांस्टेंट रीजन होता है। जो कांस्टेंट रीजन होता है उस पर क्या होता है, आपका एफसी पोर्शन होता है, फ्रेगमेंट कांस्टेंट बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? वालेकुम सलाम। इसको क्या बोलते हैं? फ्रेगमेंट कांस्टेंट बोलते हैं। तो ये फ्रेगमेंट कांस्टेंट चेंज होता रहता है हर एंटीबॉडी की बारी पे। अगर आपकी एंटीबॉडी होगी IgG तो यहां पर कांस्टेंट रीजन कौन सा होता था? सी सी गामा होता था, सी गैमा होता था। और अगर IgA है तो सी अल्फा होता था। अगर IgM है तो सी म्यू होता था। अगर IgD है तो सी डेल्टा होता था। और अगर आपका IgE है तो सी एप्सिलॉन होता था। तो इस बेस में हम एंटीबॉडीज की टाइप्स करते थे। ये अगर आप लोगों ने पिछला लेक्चर देखा है तो आप लोगों को याद होगा, ठीक है। अगर नहीं देखा तो मैंने <laughs> आप लोगों के यूट्यूब पे एक वीडियो रह गई है, वो आप लोगों ने नहीं देखी, इसीलिए मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ। इसीलिए मैं कहता हूँ क्लास मिस ना किया करें, क्लास लिया करें। क्लास मिस करने से आपकी चीज़ें जो पीछे वाली वो रह जाती हैं, मुझे डिफिकल्टी होती है, मुझे वो चीज़ें रिपीट करनी पड़ती हैं दोबारा, ये मेरे लिए प्रॉब्लम होता है। और मेरा दिल भी नहीं करता कि मैं जो कोई चीज़ रिपीट करूँ तो उसको भाग भाग के रिपीट करूँ, फिर मेरा दिल करता है मैं डिटेल में चला जाऊँ, और मैं डिटेल में जाता हूँ तो लेक्चर लंबा होता है फिर, तो इसलिए मैं डिटेल में नहीं जा रहा, तो मैं रिपीट कर रहा हूँ दोबारा कि ये देखें हमारी जो है ना इस तरह की होती थी आपकी। मैं यहाँ पर आपको एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर दिखा देता हूँ एक बार फिर। ये देखें, ये हमारी एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसकी दो चेन होती है, एक ये हैवी चेन, एक ये लाइट चेन। अब हैवी चेन और लाइट चेन दोनों के दो दो पार्ट होते हैं। ये हैवी चेन है, ये वाली, ये वाली सारी, ये वाली सारी क्या है, हैवी चेन, तो ये वाली भी हैवी चेन हो गई। इसका ये वाला रीजन है वेरिएबल रीजन, और यहां से लेकर ये इसका कांस्टेंट रीजन, ठीक है। अब आपकी जो एंटीबॉडी की टाइप को डिटरमाइन करता है कि ये कौन सी टाइप होगी, वो रीजन है आपका ये वाला, ये यहां से लेकर ये यहां तक, ये एफसी रीजन लिखा हुआ है, ये डिटरमाइन करता है। अब ये एफसी रीजन डिफरेंट होता है। अगर ये एफसी रीजन हो आपका सी गैमा, तो आपका फिर ये क्या होगा, IgG टाइप होगी। अगर ये सी म्यू IgM होगी। अगर ये हो सी अल्फा तो IgA होगी। अगर ये हो सी डेल्टा फिर क्या होगी आपकी IgD। अगर ये हो सी एप्सिलॉन फिर आपकी क्या होगी IgE। तो ये है जो हम एंटीबायोटिक्स की टाइप पढ़ रहे हैं वो इस तरह है। मेरे ख्याल में समझ आ गया होगा। आगे समझ, या मैं इसको तीसरी बार रिपीट करूं? सम, समझ आ गया है? नहीं आ गया समझ? आ गया? मैंने कहा शायद कहते हैं कि नहीं आ गया समझ। चले वापस आते हैं हम अपने उसकी तरफ। हम हम कौन सी पढ़ रहे थे? IgM। हमने कहा कि IgM जो है ना वो बी सेल्स की सरफेस पर मौजूद होती है और एज ए रिसेप्टर काम करती है antigen के लिए। ये कंसेप्ट मैंने समझा दिया आप लोगों को, ठीक है। अब अगला पॉइंट मैं ये समझाना चाह रहा था कि अगर आपकी टाइप है IgM, IgM, तो आपकी जो हैवी चेन है उसके वेरिएबल रीजन के साथ जो एफसी रीजन यानी जो कांस्टेंट रीजन होगा उसके ऊपर कौन सा रीजन लगा होगा, सी म्यू लगा होगा, ठीक है। तो ये कौन सी बन जाएगी, IgM बन जाएगी। इसके बाद वो कहता है कि it produced in the primary response और इमीडिएट प्रोड्यूस्ड होती है, फौरन प्रोड्यूस होती है, ठीक है। ये देखें यहां यहां पर लिखा हुआ भी है produced in the primary immediate response to an antigen. क्यों सबसे पहले ये रिस्पॉन्स क्यों करती है, कौन बताएगा?
नहीं, वो वो वाली कंसेप्ट नहीं है यहाँ पर। सी म्यू तो बनता है, वो तो बनने तक बात है कि सी म्यू करीब पड़ा होता है ना, इसीलिए वो पहले बन जाती है IgM. लेकिन ये पहले रिस्पॉन्स क्यों करती है?
बी सेल्स पर IgM
क्योंकि सरफेस पर कौन सी, वेरी गुड डॉक्टर जुबैर, क्योंकि आपके जो बी सेल होते हैं उनकी सरफेस पर कौन सी आपकी एंटीबॉडी पड़ी होती है, और कोई भी चीज आती है वो पहले दरवाजे पे आपका दरवाजा खटखटाती है ना, तो ये दरवाजे के ऊपर आपकी IgM बैठी हुई है, कोई भी antigen आएगा पहले इसके साथ उसका इंटरेक्ट होगा, इसी के साथ होगा ना, यहाँ पे आके इंटरेक्शन होगा, तो सबसे पहले फिर ये ऑलरेडी प्रोड्यूस्ड होती है, तो ये सबसे पहले ये इंटरेक्ट इंटर, अपना एक्शन दिखाती है, इसलिए इसका रिस्पॉन्स क्या होता है, इमीडिएट रिस्पॉन्स, जल्दी क्विक रिस्पॉन्स होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्राइमरी, मतलब इसका रिस्पॉन्स क्या होता है, प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है। समझ आ गई ये वाली बात, समझ आ गई है? नहीं, रिस्पॉन्स क्या करें ना, समझ आ गया तो आ गई है, समझ नहीं आई तो नहीं आई, फिर रिपीट करेंगे हम। आ गया समझ? चले अगला कंसेप्ट हम देखते हैं कि अगली चीज क्या लिखी हुई है। वो अगली कहता है, अच्छा इसको इससे पहले एक और चीज इसका पॉइंट देख लें। वो कहता है जब आपकी IgM, ये आपका बी सेल था, जब IgM बी सेल के ऊपर लगी हुई है तो ये मोनोमर फॉर्म में होती है। किस फॉर्म में होती है? मोनोमर, मतलब अकेली होती है, तन तनहा होती है, इसका कोई साथी नहीं होता बेचारे, ये अकेला होता है बिल्कुल। लेकिन वो कहता है जब वो यहां से कट ऑफ होती है और चली जाती है आपके ब्लड में, कहां चली जाती है? ब्लड में, तो ब्लड में जाने के बाद ये आपकी पेंटामर फॉर्म में आ जाती है। किस फॉर्म में आ जाती है? पेंटामर फॉर्म में। इस बात का क्या मतलब है? ये पेंटामर फॉर्म में आ जाती है। कैसे पेंटामर फॉर्म में आती है? वो कहता है कि ये इधर तो सिंगल पड़ी हुई थी, जब ये आपके ब्लड में जाएगी तो ये एक जे चेन को पकड़ेगी, इस तरह की होती है जे चेन, गोल टाइप की, इस तरह की जे चेन को पकड़ेगी और उसके इर्द गिर्द पांच आपकी इस तरह की लग जाएंगी। ये आपकी एक हो गई, ये आपकी दूसरी हो गई, ये आपकी तीसरी हो गई, ये आपकी चौथी और ये पांचवी, वन टू थ्री फोर फाइव। तो इस तरह आपकी फाइव IgM जाके आपकी जे चेन के साथ जुड़ जाती है। कितनी IgM जुड़ी हुई है? पांच। और केमिस्ट्री का वर्ड याद करें, di tri tetra penta hexa hepta, याद है? तो ये पेंटा, पेंटा का मतलब पांच, फाइव। तो आपकी फाइव जो IgM है वो जे चेन के साथ, ये कौन सी चेन है? जे चेन। जे चेन के साथ अगर नाम ना या, रात याद रहे तो चले इसी बहाने मेरा नाम याद रहेगा, जमील से जे चेन, ठीक है, चलें किसी बहाने आपको मेरा नाम तो याद हो जाएगा। तो जे चेन होती है, ठीक है, तो जे चेन के ऊपर क्या लगी होती है इस तरह? एंटीबॉडीज। कितनी? फाइव एंटीबॉडीज लगी होती है, एक जे चेन और फाइव एंटीबॉडीज, फाइव इम्यूनोग्लोबुलिन्स। तो इस तरह क्या बन जाएगा आपका? पेंटामर बन जाएगा। पांच मिल गया तो पांच से क्या बन जाएगा? ये पेंटामर बन जाएगा। तो इस तरह इसका क्या बन जाता है? ये पेंटामर बन जाता है। ये फाइव IgM जो है ना आपस में ये इंटरलॉक्ड होती है, आपस में मिली हुई होती है। अब मुझे एक बात बताएं कि आपके एक एंटीबॉडी के ऊपर कितने फैब रीजन होते हैं?
एक एंटीबॉडी के ऊपर कितने फैब रीजन होते हैं? दो फैब रीजन होते हैं, दो फैब रीजन। ये देखें, क्योंकि कुछ बच्चों ने लेक्चर नहीं लिया पिछला, ये देखें एक फैब रीजन ये वाला और एक फैब रीजन ये देखें, एक फैब रीजन ये वाला, एक फैब रीजन ये वाला, यानी एक साइड ये और एक साइड ये, दो साइड रीजन। तो एक antigen यहां पे जुड़ सकती है और एक antigen, क्योंकि फैब रीजन कौन सा रीजन होता है जहां पे आपकी antigen आके लगती होती है। तो कितनी antigen जुड़ सकती है? दो antigen जुड़ सकती हैं। चलें जी, हमने कह दिया कि आपके एक एक IgM के ऊपर दो antigen जुड़ सकती हैं। यहां पर कितनी antigen है? पांच। इधर भी दो, इधर भी दो, इधर भी दो, इधर भी दो। तो आपकी जो IgM, जो क्वेश्चन आता है कि आपकी IgM पड़ी हुई है ब्लड में, उसके साथ कितनी एंटीबॉडीज जोड़ सकते हैं? आप लोग क्या सोचेंगे, ब्लड में पड़ी हुई है IgM है तो एंटीबॉडी, एक एंटीबॉडी के कितने फैब रीजन होते हैं? दो, तो इसके ऊपर कितनी एंटीबॉडी जुड़ेंगी? दो। बट ये गलत है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि आपकी जो IgM है ये ब्लड में किस फॉर्म में पड़ी होती है? पेंटामर फॉर्म में। तो पेंटामर फॉर्म में पांच वो लगी होती है, तो कितनी जुड़ेंगी उसके साथ? दस। तो आंसर क्या होना चाहिए? दस। तो इस तरह ये आपकी एग्लूटिनेशन में काम आती है। किसमें? एग्लूटिनेशन, मुझे लफ्ज नहीं आता, जो भी होता है ये एग्लूटिनेशन होता है, क्या होता है? एग्लूटिनेशन। ये एग्लूटिनेशन में काम करती है। एग्लूटिनेशन क्या होती है? ब्लड की, मतलब इस तरह एक तरह की किसी चीज की भी क्लॉटिंग करती है, मतलब किसी चीज को गैदर कर देना, इकट्ठा कर देना। अच्छा, ये एग्लूटिनेशन क्यों कराती है? एग्लूटिनेशन ये क्यों कराती है? देखें, ये किसी भी antigen को स्ट्रॉन्ग तरीके तरीके से पकड़ती है। किस तरीके से? क्यों स्ट्रॉन्ग तरीके से पकड़ती है? मुझे एक बात बताएं कि ये एक बंदा है, इसका जो है ना एक ही हाथ है, ठीक है, सिर्फ मतलब मतलब बंदा पूरा है, इसका दो हाथ है, ठीक है, समझ ले कि इसके दो हाथ है। अब इसने किसी चीज को पकड़ा हुआ है, ठीक है, ये उस चीज को एक हाथ से ज्यादा स्ट्रांग तरीके से पकड़ेगा या फिर दो हाथ से स्ट्रांग तरीके से पकड़ेगा? ऑफ कोर्स दो हाथ से स्ट्रांग तरीके से पकड़ेगा। या फिर हम मैं इसके दस हाथ कर देता हूं, हैं, मैं इसके दस हाथ कर देता हूं, अब कौन से तरीके से स्ट्रांग तरीके से पकड़ेगा? ऑफ कोर्स जब दस हाथ होंगे तो ज्यादा स्ट्रांग तरीके से पकड़ेगा। तो इसी तरह इसकी क्या होती है, देखें दस इसकी है ना फैब रीजन्स, तो ये ज्यादा स्ट्रांग तरीके से antigen को इसने पकड़ा हुआ होता है, antigen को ज्यादा स्ट्रांग तरीके से पकड़ा हुआ होता है। जब ये antigen को स्ट्रांग तरीके से पकड़ता है तो ये देखें इसने ज्यादा antigen को आपस में क्या किया हुआ है, गैदर किया हुआ है, इकट्ठा किया हुआ है। तो इस तरह ये क्या कर देता है, एग्लूटिनेशन, यानी चीजों को गैदर कर लेता है, इकट्ठा कर लेता है, उनको जकड़ के रख देता है, तो उसे कहते हैं एग्लूटिनेशन कहते होते हैं। तो ये बात समझ आ गई है। मैं इसको रिपीट करूं, इस कंसेप्ट को रिपीट करूं मैं शुरू से कि IgM जो है ना आपके जब बनती है सरफेस पर होती है तो ये मोनोमर फॉर्म में होती है, जब ये serum में आती है तो ये जे चेन के साथ जुड़कर पेंटामर फॉर्म में आ जाती है, और हर एंटीबॉडी के ऊपर दो लगती हैं तो पेंटामर के ऊपर कितनी एंटीबॉडीज लगी होंगी? दस एंटीबॉडी लगी होगी। और ये एविड यानी स्ट्रॉन्ग तरीके से उसने उसको क्या किया होता है, पकड़ा हुआ होता है antigen को, और ये क्या कराती होती है, एग्लूटिनेशन कराती होती है। एक डिजीज है जिसका नाम है ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया, नाम सुना हुआ है? हाँ, नाम तो सुना होगा ना। क्या होती है ऑटो इम्यून, कौन बताएगा? ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक, नाम खुद बता रहा है, ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक
रेड ब्लड सेल की
एनीमिया। हाँ, ये एनीमिया मतलब आपके ब्लड में रेड ब्लड सेल्स कम हो जाएंगे, और हीमोलाइटिक का क्या मतलब है? ब्रेक डाउन हो जाएगी आपकी, ठीक है। और आपके ऑटो इम्यून का मतलब क्या है कि आपका ये बॉडी की अपनी अपनी ही टी सेल्स जो है ना वो बी सेल्स बन जाएंगे, उसके खिलाफ वो ब्रेक डाउन करेंगे।
अपने सेल उनको ना ब्रेक डाउन करेंगे।
ये कैसे होता है, ये कैसे होता है? अच्छा, ए, एक कंसेप्ट आपको बता दूं जो अक्सर बच्चों को नहीं पता होता, इवन कि वो एमबीबीएस के बाद भी उनको नहीं पता होता इस कंसेप्ट का, कि ये जो हीमोलाइटिक है, क्या इसमें वाकई आपका रेड ब्लड सेल्स टूटता है? क्योंकि हीमोलाइटिक का मतलब लिखा हुआ है टूटना,
कम होते हैं।
नहीं कम तो होते हैं। हीमोलाइटिक का मतलब क्या होता है? किसी चीज का टूटना। क्या इसमें वाकई टूटते हैं या फिर कुछ और प्रोसेस होता है?
और प्रोसेस होती है।
इसमें प्रोसेस ये होता है, एग्लूटिनेशन बेसिकली हो जाती है। आपके जितने भी आरबीसीज होते हैं ना उनको एक जगह पे इकट्ठा कर लिया जाता है, एग्लूटिनेशन उनकी हो जाती है, वो उनको एक जगह पे गैदर कर दिया जाता है। तो जब देखें ये आपकी क्या लगी हुई थी, पेंटामर था, इसने तमाम आरबीसीज को यहाँ पर पकड़ लिया, इसने पकड़ लिया, इसने पांच लगे हुए थे, तो ये उसको एग्लूटन कर लेती है, पकड़ लेती है। तो आपके जो ब्लड में जो फ्री आपके आरबीसीज घूम रहे होते हैं वो क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। इसलिए इसे क्या कहते हैं, एनीमिया कहते हैं, हीमोलाइटिक एनीमिया। और इसको auto immune haemolytic anaemia anaemia क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें एंटीबॉडीज अब इसके खिलाफ बन जाती है, आपकी अपनी एंटीबॉडीज। और कौन सी एंटीबॉडीज बन रही है यहाँ पर? IgM, इसमें IgM बन जाती है। और ये कैसे होता है कि ये एक बंदा है, ठीक है, ये इसके बाजू हैं, ये भी इसके बाजू हैं, ये इसकी टांगे कर ले हैं नीचे की तरफ, जरा चले इधर ही बना देते हैं इसकी टांगे, ये इसकी टांगे हैं, ये पाँव है इसके। तो आपके ये इनके पेरिफेरल रीजन्स पे, ये यहाँ पर ये वाले रीजन्स, ये वाले रीजन्स, ये वाले रीजन्स, ये वाले रीजन्स, यहाँ पे आपके आरबीसीज की हो जाती है एग्लूटिनेशन। वहां पे आपके आरबीसीज क्या हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, वहां पे जाके गैदर हो जाते हैं। किसकी वजह से? आपकी ये आपकी IgM की वजह से, क्योंकि IgM pentameric form में पड़ी होती है, ये आरबीसीज को वहां पे इकट्ठा कर लेती है, तो आपके ब्लड में हीमोलाइटिक यानी एनीमिया हो जाता है, आपके ब्लड में आरबीसीज कम पड़ जाते हैं। तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया। तो ये इसी वजह से ये IgM इस पेंटामेरिक फॉर्म में पड़ी होती है, तो वो उसको कर लेती है। समझ आ गई ये चीज? ये ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया समझ आ गया है? समझ आ गया? मैं रिपीट करूं इसको।
आ गया समझ? गुड। चलें ये देखें, ये उसने ये बनाई भी, बनाई भी हुई है, ये देखें पेंटामेरिक फॉर्म में बनी हुई है ना, ये देखें ये, ये वाली जे चेन लगी हुई है। चलें produced in the primary reading ये हमने कर ली थी। अच्छा ये फिक्सेस complement, complement सिस्टम को भी ये एक्टिव करती होती है। मैंने बताया था कि दो प्रोटीन, दो, दो आपकी एंटीजेंस होती हैं। अब मैंने कहा था कि आपका जो जीएम होता है ना, जीएम वो फैक्ट्री को चलाता होता है। बताया था ना मैंने कि आपको जो जीएम होता है ये फैक्ट्री को चलाता है, यानी आपको जो जीएम है ना ये complement सिस्टम को एक्टिव करता है। तो आपकी ये दो IgG और IgM ये complement सिस्टम को एक्टिव करती है। कैसे एक्टिव करती है complement सिस्टम को, ये हमने कल पढ़ा था लेकिन मैं दोबारा बता देता हूं। कोई बता सकता है? सी थ्री बी तो उसके बाद एक्टिव हो जाएगा ना। देखें कोई भी पैथोजन था, कल हमने पढ़ा था बैक्टीरिया था, तो बैक्टीरिया के ऊपर आपकी क्या लग रही थी, आपकी एंटीबॉडी आके लग रही थी, ठीक है, IgM आके लग रही है, ठीक है, इसके ऊपर अटैच हो रही है। तो यहाँ पे इसके एफसी पोर्शन पे मुझे कौन बताएगा कि एंटीबॉडी के ऊपर complement साइट कौन सी होती है? सी थ्री के सी किसके ऊपर?
Need near to him.
हिंग रीजन और सी एच टू के बीच में, वहां पे आपका क्या जुड़ता है, आपका complement सिस्टम आके जुड़ता है। तो यहाँ पे आपका complement सिस्टम आके जुड़ता था और उसके बाद आपका complement सिस्टम क्या हो जाता था, एक्टिव हो जाता था। तो इस तरह ये आपके complement सिस्टम को एक्टिव करती होती है, फिक्स करती होती है, ठीक है। समझ आ गई ये चीज? मैं इसको रेज करने लगा हूं। तो ये फिक्स करती है आपके complement सिस्टम को। Antigen receptors on the surface of B cells, of course B cells के ऊपर इसके रिसेप्टर मैंने बता दिया अभी। Monomer on B cell surface, pentamer with J chain when secreted, जब सिक्रीट हो जाती है आपके ब्लड में तब ये पेंटामेरिक फॉर्म में होती है। Pentamer enables avid binding, avid का क्या मतलब होता है? स्ट्रॉन्ग। एविड का मतलब होता है strong binding to antigen while humoral response evolves, क्योंकि ये प्राइमरी रिस्पॉन्स है ना, तो जैसे जैसे ये भी होता रहता है साथ में ह्यूमरल रिस्पॉन्स भी होता रहता है, यानी आपकी एंटीबॉडीज मजीद भी बनती रहती हैं, वो इवॉल्व मतलब ग्रेजुअली डेवलप होता रहता है, ऐसा ऐसा दूसरा आपका सेकेंडरी रिस्पॉन्स भी डेवलप होता रहता है और ये भी अपना क्या करती रहती है, रिस्पॉन्स करती रहती है। आई होप सो दैट कि आपको IgM जो है ना याद हो गया होगा। हो गया ना याद? IgM याद हो गई है या इसको रिपीट करूं मैं दोबारा? रिपीट करने की जरूरत है? नहीं है जरूरत। आगे समझ, मैं देख लूं कि कोई कंसेप्ट रह ना गया हो। अच्छा, उसके बाद ये ऑप्सोनाइजेशन भी कराती होती है आपकी IgM, ये वाला कंसेप्ट जरा रह गया था। आपकी जो होती है क्या कराती होती है, ऑप्सोनाइजेशन क्या होती है, कौन से डॉक्टर बताएगा?
फेगोसाइट। माशाल्लाह सारे डॉक्टर्स बोल रहे हैं अब, हैं। ये फेगोसाइटोसिस क्या करती है? इंक्रीज करती है, फेगोसाइटोसिस को बढ़ाती है, उसको इनहेंस करती होती है। लेकिन कैसे इनहेंस करती है? ये डायरेक्टली फेगोसाइटोसिस नहीं कराती। कैसे कराती है? यहाँ पे आपका अभी हमने पढ़ा बैक्टीरिया है, उसके ऊपर क्या लग जाएगी आपकी? IgM लग जाएगी, complement सिस्टम लगेगा एफसी पोर्शन के ऊपर, उसको complement सिस्टम क्या हो जाएगा? एक्टिव। जब complement सिस्टम एक्टिव होगा तो याद करें जरा सी थ्री बी एक्टिव हो जाती थी और सी थ्री बी जाके इसी बैक्टीरिया के ऊपर बैठ जाती थी, याद है? तो जब इसके ऊपर ये बैठती थी तो जैम के तौर पर काम करती थी। ये ब्रेड है, इसके ऊपर क्या लगा हुआ है? जैम लगा हुआ है। मैक्रोफेजेस कहते थे वाओ ये तो बड़ी मजे की चीज है, जाओ और इसको खाओ, और वो जाके इसको क्या कर लेता था? खा लेता था। तो क्या ये आपकी एंटीबॉडी डायरेक्टली मैक्रोफेजेस को बुला रही है? नो, ये किसके जरिए? Complement सिस्टम के और सी थ्री पी के जरिए इसको मंगा रही है, बुला रही है कि आओ इसको खाओ, तुम्हारा खाना तैयार है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट जो है ना आपकी ये ऑप्सोनाइजेशन कराती है वाया जो है ना आपके complement सिस्टम के जरिए। समझ आ गई ये बात? पक्की बात है। ये था आपका IgM। मेरे ख्याल में इसके बारे में और कोई चीज रह नहीं गई है। अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ लें, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें। लेकिन जब लेक्चर सुन रहे हो ना, उस वक्त जो बंदा अपने माइंड में क्रिएटिविटी लाता है ना, चीजें सोचता रहता है कि ये कैसे, ये क्यों, ये क्या, ये क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, तो वो कर जाता है, उसको चीजें ज्यादा अच्छी समझ आती है, वो उसमें डिटेल में चला जाता है। तो सोचा करें चीजों को। अब हम पढ़ते हैं IgG कि आपकी IgG क्या होती है। अब IgG में आप लोग आप मुझे बताएंगे, I hope so that के सारे डॉक्टर्स बोलेंगे इस वक्त भी, ये हैवी चेन है, एक इसका वेरिएबल रीजन है, एक इसका एफसी कांस्टेंट रीजन है। अगर मैं बना रहा हूं IgG तो सी का कौन सा रीजन होना चाहिए? सी म्यू, सी गैमा होना चाहिए। कौन सा होना चाहिए? सी गैमा। तो पहली बात इसमें यही लिखी हुई है कि सी गैमा जो है ना इसका वो रीजन होगा। दूसरी बात कहता है कि produces in the secondary response. कहां पैदा होता है ये? सेकेंडरी। सेकेंडरी का मतलब है ये क्लास स्विचिंग में पैदा होता है। याद करें जरा कि ये मैक्रोफेज था, इसने टी सेल को दिया T helper cell two, T helper cell two किसके पास जा रहे थे? बी सेल के पास। और बी सेल के ऊपर क्या लगी होती है? IgM। ये इसकी क्या कराता था? क्लास स्विचिंग कराता था कि IgM से कोई और, IgM से क्या बन जाएगी अब? IgG। IgG कब बनेगी? जब इंटरल्यूकिन कौन सा सिक्रीट होगा यहां से टी हेल्पर सेल टू से?
Interleukin two four
डॉक्टर जुबैर क्या हो गया यार, फोर जी, अब टू जी पे फंसे हुए हो हैं।
फोर जी आ गई आजकल, तो क्या होगा? इंटरलुकन फोर होगा, तो फोर जी से आजकल फाइव जी चल रही है, आप टू जी पे जाना चाह रहे हैं, तो ये फोर जी होती थी, ये इसको क्या कराती थी? IgG. तो IgG एक बाद में बन रही है, प्राइमरी रिस्पॉन्स पहले ये बनी होती है, अब क्लास स्विचिंग हो रही है, बाद में क्या बन रही है? IgG बन रही है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? सेकेंडरी रिस्पॉन्स बोलते हैं, क्योंकि इसमें क्लास स्विचिंग भी हो रही है, सेकेंडरी रिस्पॉन्स है, तो इसमें मेमोरी भी होगी। इसमें क्या होगी? मेमोरी भी होगी कि नेक्स्ट टाइम अगर ये वाला पैथोजन आता है तो ये उसको IgG पड़ी होगी, उसको क्या कर देगी? किल कर देगी। IgM में होगी मेमोरी, क्यों? इमीडिएट रिस्पॉन्स है और वहां पर क्लास स्विचिंग हो रही थी, तो वहां पर इसीलिए क्या नहीं होती, मेमोरी वहां पर नहीं होती। ठीक है, तो ये आपका सेकेंडरी रिस्पॉन्स होता है और इसमें क्या होती है? मेमोरी। ये, ये बात समझ आ गई है? ये वही पिछले वाली चीजें, वही डायग्राम, वही चीजें रिपीट हो रही हैं, बस थोड़ा सा सोचने की जरूरत है। उसके बाद इसकी अगली चीज क्या है? अगली चीज इसके बारे में वो कहता है कि ये चीज इंपॉर्टेंट है, देखिए यहां से देखें, main antibody and secondary response to antigen, most abundant isotype in serum. ये क्वेश्चन आता है कि आपके serum में सबसे ज्यादा कौन सी antigen पाई जाती है? कौन सी पाई जाती है आपकी? IgG आपके serum में सबसे ज्यादा IgG मौजूद होती है। फिक्सेस complement एंड ये complement को क्या करती है? फिक्स करती है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया फैक्ट्री को कौन चलाएगा? जीएम चलाएगा। तो जीएम जो है ना कंप्लीट फैक्ट्री को चलाएगा, जीएम जो है ना वो complement सिस्टम को एक्टिव करता है। IgG और IgM क्या करेंगे? Complement सिस्टम को एक्टिवेट करते होते हैं। और कैसे एक्टिवेट करते होते हैं अभी मैंने बताया थोड़ी देर पहले, दोबारा बताने की जरूरत है? समझ आ गया ना? नहीं समझ आया तो पूछ ले, आ गया समझ? चले उसके बाद ऑप्सोनाइजेस बैक्टीरिया, ये भी बैक्टीरिया को यानी कि ऑप्सोनाइजेशन कराती है, IgM भी कराती है। फर्क क्या है? IgM जो है ना इनडायरेक्टली कराती है, लेकिन IgG ये कैसे? आपका बैक्टीरिया है, इसके ऊपर आपकी क्या आके बैठेगी? आपकी IgG आके बैठेगी, और IgG अब एज ए एज ए जैम काम करेगी, बुलाएगी मैक्रोफेज को कि आओ जी इसको खा जाओ जी, वो आएगा और इसको क्या कर लेगा? खा लेगा। तो इस तरह आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी ऑप्सोनाइजेशन भी ये कराता होता है। ठीक है, उसके बाद neutralises bacteria toxins and viruses, ये हमने कल फंक्शन में देखा था, ये न्यूट्रलाइजेशन हो रही थी कि antigen इसके ऊपर आके एंटीबॉडीज बाइंड हो रही थी और इसको हमारे एपिथेलियल सेल्स के ऊपर बैठने नहीं दे रही थी, एडहेयर नहीं होने दे रही थी, और इसको क्या कर रही थी? न्यूट्रलाइज कर रही थी। तो IgG इसमें भी काम करती होती है। ठीक है, उसके बाद only isotype that cross the placenta provides infants with passive immunity that starts to wane after birth। तो ये चीज समझ आ रही है? नहीं आ रही समझ?
तो ये मम्मा है, ठीक है, मम्मा के पेट में एक बेबे पल रहा है, ठीक है। अब आपको पता है प्लेसेंटा होता है, प्लेसेंटा के जरिए उसको क्या मिलती रहती है, सारी चीजें बच्चे को क्या मिलती रहती है, सारी न्यूट्रिएंट्स जो है ना उसको मिलती रहती हैं, सारा कुछ मिलता रहता है। अब वो कहता है IgG, ये इंपॉर्टेंट है सुन लें, IgG is the only antibody type that can cross the placenta, जो इस प्लेसेंटा से गुजर कर आपके इन्फेंट बेबे में आ सकती है, जो बच्चा फीटस आप मम्मा के पेट में पल रहा है उसमें जा सकती है। कैसे जाती है कि यहां पर आपके लगे होते हैं F C R N receptors, आपके प्लेसेंटा में लगे होते हैं F C R N receptor, neonatal receptor लगे होते हैं आपके कांस्टेंट फ्रेगमेंट कांस्टेंट, किसके फ्रेगमेंट कांस्टेंट के लिए? IgG. ये है नियोनेटल रिसेप्टर, एन से नियोनेटल, are से रिसेप्टर, एफ सी फ्रेगमेंट कांस्टेंट। जो आपकी एंटी एंटीबॉडी होती है IgG, मेरी स्पीड तेज तो नहीं है, स्पीड ठीक है मेरी। आपकी जो IgG होती है, हर एंटीबॉडी का एक एफसी पोर्शन होता है ना, जो IgG का एफसी पोर्शन होता है इसका एक रिसेप्टर लगा होता है आपके प्लेसेंटा के ऊपर जिसका नाम है F C R N, neonatal fragment constant receptor. ये रिसेप्टर लगा होता है, ये रिसेप्टर आपकी इसको क्या कर लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है, और एक्सेप्ट करके इसको कहां भेज देता है, आपके फीटस के अंदर। अब आपको पता है, ये शायद आपको पता हो या ना पता हो, मैं आपको बता दूं कि जो आपका फीटस होता है ना, फीटस के अंदर आ, आ, कुछ अरसे तक एंटीबॉडीज बनाने की सलाहियत नहीं होती, उसके अंदर एंटीबॉडीज नहीं बनती होती, तो वो उसको एंटीबॉडीज कौन देता है, मम्मा देती होती है। तो आपका IgG बच्चे के अंदर जाएगा और तकरीबन सिक्स मंथ तक, तकरीबन हाँ सिक्स मंथ तक ये क्या करेगा, इसको इन्फेक्शन से क्या करेगा, सिक्योर करेगा। एंटीबॉडी है ना, कोई भी बैक्टीरिया कुछ भी आएगा, ये छह महीने तक आपके बच्चे को जो है ना, बेबी फीटस को जो है ना, जब बच्चा मतलब after birth, after birth six month तक इन्फेंट को, अब तो इन्फेंट बन गया, तो उसको क्या करेगा, सिक्योर करेगा। किसी भी कोई भी जर्म इन्फेक्ट करता है तो उससे उसको क्या करेगा, सिक्योर करेगा, उससे बचाता रहेगा। कितने महीने तक, छह सिक्स मंथ तक। और सिक्स मंथ के बाद ये, क्योंकि इसकी मिकदार ऐसे ऐसे ये डेथ होती जाएगी IgG की, बच्चा और IgG तो नहीं बना रहा, तो उनकी ऐसे ऐसे डेथ होती जाएगी, तो IgG क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। एक वक्त आएगा IgG खत्म हो जाएगी। और IgG कब खत्म हो जाती है, जब बच्चा कितने मंथ का होता है, सिक्स मंथ का, तो IgG आपकी क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। तो ये छह महीने तक तो उसको सिक्योर करती रहती है, लेकिन उसके बाद ये सिक्योर उसको नहीं कर सकती। अच्छा मुझे बताएं कि ये सिर्फ आपकी IgG ही क्यों प्लेसेंटा में से गुजर सकती है, बाकी क्यों नहीं गुजर सकती?
हम्म, दो तीन इसके पीछे कंसेप्ट है। Serum में सबसे ज्यादा कौन सी होती है? तो इसके जाने के चांसेस। दूसरा, ये जो रिसेप्टर लगे होते हैं ये कौन सी आपकी एंटीबॉडी के लगे होते हैं? IgG के। और तीसरा कंसेप्ट जो कि इंपॉर्टेंट है, आपकी IgM क्यों नहीं जा सकती? क्योंकि ये पेंटामेरिक फॉर्म में है, इसका साइज थोड़ा बड़ा हो जाता है, तो ये उस बैरियर से क्रॉस नहीं कर सकती। इसी तरह आपकी IgA भी किस फॉर्म में होती है? ये डाइमेरिक फॉर्म में होती है, डाइमर होते हैं इसके, दो दो होते हैं, ठीक है। और आपकी IgG चली जाती है, आपकी IgE जो है ना, ये आगे हम पढ़ेंगे, ये मास्ट सेल्स के ऊपर लगी होती है, ठीक है, ये फ्री नहीं होती ज्यादा मिकदार में, तो इसलिए ये नहीं जा सकती। तो कौन जाती होती है? आपकी IgG जाती होती है। कैसे जाती है कि आपके प्लेसेंटा के ऊपर क्या लगे होते हैं? रिसेप्टर, नियोनेटल रिसेप्टर, वो इसके जरिए से गुजर कर अंदर चली जाती है, यहाँ पर आपके बेबी को सिक्योर करती रहती है छह महीनों तक, उसके बाद इसकी कमी हो जाती है, तो ये छह महीने तक बच्चे को सिक्योर करती है, उसके बाद ये खत्म हो जाती है। समझ आ गई ये बात? समझ आ गई है? मैं देख लूं कि इसमें कोई चीज रह ना गई हो ताकि वो भी हो जाए। अच्छा मुझे ये बताएं कि इस, इसी, इसी का ही जवाब है। वो कहता है कि जो आपका इन्फेंट होता है ना, उसमें मोस्ट अबंडेंट एंटीबॉडी कौन सी होती है? IgG होती है, क्योंकि IgG प्लेसेंटा के जरिए जा रही है, तो ये भी याद रख लें कि इन्फेंट के अंदर मोस्ट अबंडेंट जो आपकी वो होती है वो कौन सी होती है? IgG होती है। और यहां पर वो बता रहा है, क्या बता रहा है वो, किधर गया IgG, ऊपर है, पैसिव इम्यूनिटी। वो कहता है जब ये प्रोवाइड करती है इन्फेंट को पैसिव इम्यूनिटी, इसका क्या मतलब है? ये क्या होती है एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी, कौन बताएगा?
एक में एटीपी यूज होती है, एक में एटीपी नहीं यूज।
ठीक है, लेकिन मेन डिफरेंस और होता है, बताएं एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी। ये वो पैसों वाला मामला नहीं है कि एक में एटीपी यूज हो गया एक में नहीं, ये थोड़ा और है, एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी। कौन से डॉक्टर बताने जा रहा है? कौन जीनियस है?
एक्टिव वो होती है कि जो बाय बर्थ होती है बेबी के अंदर।
नहीं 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 डॉक्टर जुबैर, ये होती है कि देखें, एक होती है कि बाहर से आपकी क्या आई, antigen आई, क्या आई, उस antigen को देख के जो सारा प्रोसेस हो रहा था, क्या बन रही थी, एंटीबॉडी बन रही थी। ये है एक्टिव इम्यूनिटी। आपकी antigen आई, इसने आपकी एंटीबॉडी को एक्टिव किया, इसीलिए से क्या बोलते हैं, एक्टिव इम्यूनिटी। एक इम्यूनिटी होती है हम पैसों से खरीदते हैं, कैसे भाई, हम कोई antigen नहीं लेते, हम सीधा क्या ले लेते हैं, एंटीबॉडी ले लेते हैं डायरेक्ट पैसों से खरीद के। तो इसने किसी चीज को एक्टिव किया नहीं किया, ये हमने सीधा क्या ले ली, एंटीबॉडी। तो ये कौन सी इम्यूनिटी होगी, पैसिव इम्यूनिटी होगी। जो पैसों से हम चीज खरीद रहे हैं वो पैसिव इम्यूनिटी, और जो हम खुद उसके ऊपर वर्कआउट कर रहे हैं, antigen आती है, एक्टिव करती है, फिर आपकी एंटीबॉडी बनती है, तो ये कौन सी होती है, एक्टिव इम्यूनिटी। मुझे एक बात बताएं, जो आप वैक्सीन देते हैं ये कौन सी इम्यूनिटी होती है? ये कैसे कह दिया आप लोगों को?
आप जो देते हैं आप वीक पैथोजन नहीं देते वैक्सीनेशन में, हैं? क्या हो गया डॉक्टर हजरात? जब हम वैक्सीन देते हैं उसमें हम वीक पैथोजन नहीं देते, और पैथोजन क्या होता है? antigen नहीं होती। ये जाके आपकी एंटीबॉडीज बनाती हैं जो कि एज ए मेमोरी फिर रह जाती है आपकी बॉडी में, ठीक है। ये हम आगे पढ़ेंगे वैसे वैक्सीनेशन को, एज ए मेमोरी रह जाती है और फिर जब दोबारा ही पैथोजन आता है असल वाला, उसको क्या कर देती है? किलिंग कर देती है। और जो हम देते हैं ये कोविड के मरीज को अभी बीच में आया हुआ था कि उसका serum उसको देते हैं हम लोग, कि जो रिकवर हो चुका है उसका serum लेके देते हैं, वो कौन सी टाइप होगी? पैसिव इम्यूनिटी होगी वो, क्योंकि उसमें हम उसकी एंटीबॉडीज निकाल लेते हैं जो उसने उसके खिलाफ बना ली है कोविड के खिलाफ। एंटीबॉडीज निकाल के हम डायरेक्ट क्या देते हैं? एंटीबॉडीज देते हैं, तो ये कौन सी होती है? पैसिव इम्यूनिटी होती है, ठीक है। ये चीजें क्लियर हो गई, मैं रिपीट करूं इसको एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी को एक बार मैं रिपीट कर देता हूं। देखिए हमने क्या दी? antigen दी, antigen आई हमारी बॉडी में, उसने एंटीबॉडीज बना दी सारे प्रोसेस के जरिए। ये जो होता है बी सेल से टी सेल, टी से सॉरी मैक्रोफेजेस से टी सेल, टी से बी सेल, बी से plasma cell, plasma cells क्या बनाते हैं? एंटीबॉडीज। ये सारा प्रोसेस है आपकी एक्टिव इम्यूनिटी। क्यों? क्योंकि आपकी antigen आई है, उसने चीजों को क्या किया है? एक्टिव किया है, फिर चीजें जाके बनी है। और एक होती है पैसिव इम्यूनिटी, जो हम पैसों से खरीद लेते हैं कि हमें कोई काम करने की जरूरत, पैसा है, एक हाथ से पैसा दो दूसरे हाथ से चीज लो। हमने पैसा देके क्या ले ली है? डायरेक्ट एंटीबॉडीज ले ली है, तो ये क्या हो जाएगा? इससे पैसिव इम्यूनिटी हो जाएगी। अब हमने जो serum देते हैं ना कोविड में, उसमें हम डायरेक्ट जो पेशेंट रिकवर हो चुका होता है ना, उसके serum में एंटीबॉडीज बन चुकी होती हैं कोविड के खिलाफ, हम एंटीबॉडीज निकाल के उसको दे देते हैं, तो ये कौन सी टाइप होगी? और अगर हम वैक्सीनेशन करते हैं तो एक्टिव इम्यूनिटी होगी। सिंपल सी बात थी। तो ये पैसिव इम्यूनिटी क्यों है? Who is going to answer? Which doctor is the senior one? ये पैसिव इम्यूनिटी क्यों है? लगता है मेरे लेक्चर समझ नहीं आ रहे, मुझे अपना तरीका समझाने का बदलना पड़ेगा। है नहीं समझ आ रहे ना? काफी डिसअपॉइंट किया आप लोग ने मुझे। हैं इसमें क्या जा रही है? डायरेक्ट मम्मा से बेबे में क्या जा रही है? IgG. और IgG क्या है? antibody. क्या बच्चे को कोई चीज काम करना पड़ा है? कोई antigen उसके अंदर गई है, उसने एक्टिवेशन की है? नहीं, उसने तो सीधा पकड़ी है antibody को। तो जो सीधा antibody पकड़े वो कौन सी इम्यूनिटी होती है? Passive immunity. कंसेप्ट क्लियर नहीं होते? हो जाते हैं, पक्की बात है। रिपीट करूं मैं इसको? तो ये पैसिव इम्यूनिटी होती है, इसीलिए पैसिव इम्यूनिटी होती है। समझ आ गई है? तो IgG ग्रीड्स ग्रोइंग, ये याद करने का फार्मूला है। बस आपने इसमें क्या करना है, मैं देख लूं कोई चीज रह ना गई हो।
एक चीज रह गई है, एक चीज स्टिल रह गई IgG की। वो हमने पढ़ा था कल, क्या पढ़ा था कि आपकी जो एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर होती है उसके ऊपर क्या लगी होती है, शुगर भी लगी होती है, पॉलीसेकेराइड्स। पढ़ा था ना कि यहाँ पे क्या लगी होती है, शुगर। शुगर क्यों लगी होती थी? ताकि ये पैथोजन को अट्रैक्ट करे, धोखा दे, उनको बोले कि हाँ मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तो वो जब आ जाए तो फिर उसको धोखा दे, चीट करे। तो कुछ ऐसा ही प्रोसेस है, उनको पहले बुला लेता है, फिर क्या करता है, उसको चीट कर देता है, ठीक है, कि उनको फिर जो है ना खा लेता है, उनको स्वीट टेस्ट देता है, वो पास आते हैं तो फिर उनको खा जाता है। तो ऐसा इसका कोई सीन होता है, इसने किया होता है वहां पर। तो इसके साथ भी आपकी जो, जो ये जो पॉलीसेकेराइड शुगर लगी होती है ना, ये बेसिकली आपकी किस एंटीबॉडी के साथ लगी होती है, IgG के साथ लगी होती है। हमने कहा था ना कि ये आपकी एंटीबॉडी के साथ क्या लगी होती है, पॉलीसेकेराइड शुगर लगी होती है। अब पॉलीसेकेराइड शुगर कौन सी एंटीबॉडी के साथ लगी होती है, IgG के साथ। अब ये पॉलीसेकेराइड शुगर की कौन सी टाइप लगी होती है ये डिपेंड करता है कि आगे ये जो आपकी एंटीबॉडी है ये इन्फ्लेमेशन कराएगी या फिर इन्फ्लेमेशन को रोकेगी या फिर एंटी इन्फ्लेमेशन होगी। नहीं आई चीज समझ, नहीं आई होगी, कुछ डॉक्टर्स को समझ नहीं आई। ये इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन का मतलब होता है कि कोई पैथोजन आ गया है, उस पैथोजन को हमने मारना है, न्यूट्रोफिल्स को बुलवाना है, मैक्रोफेजेस को बुलवाना है, जितने भी इम्यून सेल्स हैं उनको बुलाना है और पैथोजन की क्या करनी है, किलिंग करनी है। ये क्या होती है आपकी इन्फ्लेमेशन। और एंटी इन्फ्लेमेशन क्या होती है कि आपने तो अब तक यही सुना होगा कि एंटीबायोटिक्स जो है ना किलिंग कराती होती है। अब एंटीबायोटिक्स क्या कराती होती है, पैथोजन की भी ग्रो करा देती है कि पैथोजन तो अब ग्रो कर जरा। वो कैसे, एंटी इन्फ्लेमेशन के जरिए आपकी IgG करा देगी। अगर आप चाहते हैं कि अब इन्फ्लेमेशन रुक जानी चाहिए, इन्फ्लेमेशन काफी हो गई है, अगर मजीद इन्फ्लेमेशन होगी तो हमारे टिश्यू डैमेज हो जाएंगे, नेक्रोसिस हो जाएगी, एपोप्टोसिस ज्यादा हो गई है, तो वो आपकी IgG क्या करती है, एंटी इन्फ्लेमेशन करती है। वो किस चीज पे डिपेंड करता है कि अगर आपका यहां पे आके लगा है, यहां पे जो शुगर आके लगी है वो लगी है एन, एन एसिटाइल ग्लूकोजामाइन, ये याद कर लें, ये शुगर की टाइप है। अगर ये टाइप आके लगेगी एन एसिटाइल ग्लूकोज इमाइन, तो ग्लूकोज ये, ये जब आके लगेगी तो आपकी IgG इन्फ्लेमेशन कराएगी। क्या कराएगी, इन्फ्लेमेशन कराएगी। क्या कराएगी, इन्फ्लेमेशन कराएगी। याद करने का तरीका क्या है, सिंपल सा है, सिंपल सा है, जस्ट सेकंड, सिंपल सा तरीका याद करने का। ग्लूकोज इमाइन, ग्लूकोज है ना, तो वही तरीका, मीठा है, उनको बुला लेगा अपने पास, जब बुला लेगा फिर उनकी क्या कर देगा, इन्फ्लेमेशन के जरिए किलिंग कर देगा, ठीक है। और अगर यहीं पर सियालिक एसिड, ये सियालिक नाम क्या होता है, जो भी है, S I A L I C, sialic acid, ये अगर यहां पे लगी हो, ये ना लगा हो बल्कि ये सियालिक एसिड लगा हो, तो ये क्या कराएगा, उसकी एंटी इन्फ्लेमेशन। क्या आप इन्फ्लेमेशन को रोक दो, इन्फ्लेमेशन को रोक दो। ये दो चीजें हैं कि अगर आपके एफसी पोर्शन पे जो पॉलीसेकेराइड लगती है वो आपकी एन एसिटाइल ग्लूकोज अमाइन लगी हो तो इन्फ्लेमेशन होगी, अगर वहां पे आपका सियालिक एसिड लगा है तो इन्फ्लेमेशन रुक जाएगी। ये एंटी इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स है। समझ आ गया है? IgG समझ आ गई है, पक्की बात है। इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें यही हैं जो आपकी फर्स्ट एड में लिखी गई हैं, ठीक है। एमसीक्यूज यही से आएंगी। अगर आप कंसेप्ट नहीं लेना चाहते, आप फर्स्ट एड को रट्टा मार लेते हैं ना, तब भी आपका क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर आप, क्योंकि रट्टा भूल जाता है, अगर इसको याद रखना तो इस तरह कंसेप्ट पीछे इसके याद रखने चाहिए आपको। मेन यही है कि ये सेकेंडरी रिस्पॉन्स भी होती है, मोस्ट अबंडेंट होती है serum में, फिक्स complement करती है, डायरेक्टली बैक्टीरिया को ऑप्सोनाइज करती है, न्यूट्रलाइज करती है, only isotype that cross the placenta, provides infants passive immunity until six months, यहाँ पे नहीं लिखा गया, तो ये इसके प्रोसेस होते हैं जो कि यहाँ पे लिखे होते हैं, ठीक है। समझ आ गया ये। अब हम देखते हैं IgA, कि IgA क्या होती है या इसका क्या सीन होता है, जो भी है। लेक्चर मेरे ख्याल में ये लंबा हो रहा है ना। अब कौन बताएगा कि ये एंटीबॉडी की हैवी चेन है, एक वेरिएबल रीजन है, एक एफसी रीजन है। यहां पर कौन सा सी का पार्ट होगा? C alpha, C alpha, C alpha होगा तो क्या बन जाएगी? IgA बन जाएगी। अच्छा, इसके बारे में भी कहता है कि जब ये पैदा होती है, ये जब बनती है आपकी IgA, तो ये किस फॉर्म में होती है? आपकी मोनोमर फॉर्म में होती है। किस फॉर्म में होती है? मोनोमर फॉर्म में होती है, सिंगल होती है। लेकिन जब ये सेक्रीट होती है, आपकी सर्कुलेशन, सर्कुलेशन से सेक्रीट हो जाती है, तो तब ये किस फॉर्म में होती है आपकी? I am sorry, मुझसे गलती हो गई थी, मैं आपको अभी बता रहा था कि ब्लड में पेंटामर होती है। जब ये सेक्रीट हो जाती है, मतलब ब्लड से बाहर सेक्रीट हो जाएगी आपके किसी टिश्यू की तरफ, मतलब आपका लिवर टिश्यू के अंदर जो है ना एक कोई भी antigen पड़ा हुआ था और वहां से आपके ब्लड गुजर रहा था और आपके ब्लड में ये IgA बनी हुई है या IgM IgG कोई भी बनी हुई है, और वहां से जब वो सेक्रीट हो जाएगी ब्लड से टिश्यू की तरफ, तब ये पेंटामेरिक या फिर डाइमर फॉर्म में आती है, ठीक है। पहले मैं ब्लड कह रहा था तो वो मैं, मेरे मुंह से ब्लड निकल रहा था, लेकिन मैं वो आपको टिश्यू, मेरे माइंड में टिश्यू चल रहा था, लेकिन मुंह से क्या निकल रहा था? ब्लड निकल रहा था। तो जब ये वहां से देखे ना, ये है ना टिश्यू पड़े हुए हैं यहाँ पर, let's suppose liver tissue पड़े हुए हैं, तो ये आपका ब्लड है, ब्लड में आपकी IgA है। जब ये ब्लड में होगी तो ये मोनोमर फॉर्म में होगी ऐसे। जब ये ब्लड से सेक्रीट होकर आपकी टिश्यू की तरफ जाएगी जहां पे पैथोजन पड़ा हुआ है, तब ये डाइमर फॉर्म में आ जाएगी। और डाइमर फॉर्म में ये देखें, ये डाइमर फॉर्म में, फिर वही बात जे चेन को पकड़ेंगे, ये जे चेन, ये देखें ये जे चेन, और एक इस तरफ लग जाएगा जे चेन के, एक इस तरफ लग जाएगा, तो इस तरह एक क्या बन जाएगा इनका डाइमर बन जाएगा। क्या बन जाएगा? डाइमर। तो जब ये सर्कुलेशन में होती है तब क्या होती है? मोनोमर। और जब सर्कुलेशन से सक्रीट होती है तब क्या होती है? ये डाइमर फॉर्म में होती है। समझ आ गई चीज?
फिर ये एग्लूटिनेशन कैसे करेगा?
एग्लूटिनेशन कौन?
ये IgM.
IgM. IgM, very good question. IgM जो है ना आपके पेरिफेरल साइड्स में चली जाती है ना, तो आपके वहां से वो आरबीसीज को जो है ना वहां से किसी भी तरह, मुझे इसका प्रॉपर आंसर नहीं आ रहा, I am sorry, very good question, लेकिन मैं आपको इसका कल आंसर करूंगा इंशाल्लाह, क्योंकि मैं ऊपर नीचे आंसर करके सीन नहीं डालना चाहता, क्योंकि ये क्वेश्चन में भी आ सकता है। जस्ट ए सेकंड, मुझे दोबारा देखने दें। IgG, बल्कि IgM थी, सॉरी सॉरी IgM थी, सॉरी सॉरी सॉरी, एक और गलती हो गई है, मैं भी कहूँ कि मुझे इसका आंसर क्यों नहीं आ रहा। जो आपकी IgM होती है ना, वो जैसे मैंने पहले बताया था वैसे ही होती है, कंफ्यूज हो गया है। IgM क्योंकि सरफेस पर होती है ना, मैं चीजों को दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। ये आपका बी सेल है, बी सेल की सरफेस पर जब तक ये मौजूद होगी, भले सर्कुलेशन में भी है, भले सर्कुलेशन में भी है, और IgM इसकी सरफेस के ऊपर मौजूद है, तब ये आपकी मोनोमर फॉर्म में होगी, भले सर्कुलेशन में भी है। जब ये यहां से हटेगी, यहां से रिलीज हो जाएगी, अब ये बी सेल के ऊपर नहीं है, बी सेल से अलहदा हो गया, तब ये किस फॉर्म में आ जाएगी? पेंटामर फॉर्म में। किसमें? पेंटामर फॉर्म में। और ये अब ब्लड में होगी, किसमें होगी? ब्लड में भी हो सकती है, टिश्यू में भी हो सकती है। तो जब ये ब्लड में होगी तब ये एग्लूटेशन काज करेगी। ठीक है, समझ आ गई चीज? जरा कंफ्यूज तो नहीं कर दिया मैंने आप लोगों को, समझ आ गई चीज? चले हम कहां पे थे? IgA पढ़ रहे थे ना, चले IgA हो गया। अच्छा, इसके बाद ये बनने के बाद जब सक्रीट होती है, सक्रीट होने के बाद आपकी IgA होती कहां पर है? आपकी IgA कहां पे होती है, कहां पे यह ज्यादा मिकदार में पाई जाती है? आपकी GIT में, आपके GIT के म्यूकस में, और आपके जो है ना रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में आपकी क्या होती है? ये आपका let's suppose stomach है, ठीक है, तो ये आपकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, यहां से ये देखिए यहां पर बनी, यहां पे ये बनी, और यहां पे आके ये डाइमर फॉर्म में है, तो यहां से ये इसमें दाखिल होती है। कैसे दाखिल होती है? आपकी जो GIT होती है वहां पे एपिथेलियल सेल्स लगे होते हैं। क्या लगे होते हैं? एपिथेलियल सेल्स। तो ये एपिथेलियल सेल्स को क्रॉस करके अंदर जाती है, एपिथेलियल सेल्स को क्रॉस करके अंदर जाती है। अब ये जब एपिथेलियल सेल्स को क्रॉस करती है तो कैसे क्रॉस करती है? ट्रांससाइटोसिस के जरिए। किसके जरिए?
ट्रांससाइटोसिस। ये ट्रांससाइटोसिस क्या होती है? ट्रांससाइटोसिस होती है, सिंपल एफएससी का कंसेप्ट है कि ये एक आपकी बॉडी का एक सेल है, सेल ने जो है ना एक तरफ से कोई चीज को पकड़ा और उसको अपने अंदर से गुजार कर दूसरी तरफ छोड़ दिया। ये क्या होती है? ट्रांससाइटोसिस। ये आपके एपिथेलियल सेल्स है ना, आपके एपिथेलियल सेल्स ने भी क्या किया, ये यहाँ पर सेल पड़े हुए थे, इन्होंने एक तरफ से पकड़ा, अपने अंदर से गुजार कर दूसरी तरफ छोड़ दिया, तो इसलिए इसे क्या बोलते हैं? ट्रांससाइटोसिस। तो ये एपिथेलियल सेल से ट्रांससाइटोसिस के जरिए आपके जीआईटी में चली जाती है। अच्छा, इसके साथ एक और मसला होता है। क्या मसला होता है कि इसका जो एफसी पोर्शन होता है, इसके एफसी पोर्शन को आपके जो ल्यूमन है, ये आपका जो अंदर पड़ा होता है, जो भी मवाद पड़ा होता है, आपके ल्यूमन के अंदर जो है ना प्रोटीएज एंजाइम पड़े होते हैं। कौन से एंजाइम पड़े होते हैं? Protease enzyme. अब ये प्रोटीएज एंजाइम आपके इस एफसी पोर्शन को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, इसको डैमेज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? डिस्ट्रॉय। अब वो इस डिस्ट्रक्शन से कैसे बचती है? जैसे ही आपकी ये IgA इस एपिथेलियल सेल से गुजरेगी तो एपिथेलियल सेल से एक चीज पिक कर लेती है, उसका क्या नाम होता है? Secretary component. क्या नाम होता है? Secretary component. बोर तो नहीं कर रहा मैं आज, क्योंकि मैंने लेक्चर काफी लंबा कर दिया आज। सेक्रेटरी कंपोनेंट क्या रिलीज करती है? क्या रिलीज करती है? सॉरी, सेक्रेटरी कंपोनेंट यहां से पिक कर लेती है और सेक्रेटरी कंपोनेंट को अपने एफसी पोर्शन के साथ लगा देती है। अब ये सेक्रेटरी कंपोनेंट इसको इन प्रोटीएज एंजाइम से बचाता है, तो इस तरह इसकी इसकी डिस्ट्रक्शन बच जाती है, इसकी डिस्ट्रक्शन नहीं होती। तो इस तरह आपकी जो है ना ये आपकी IgA अंदर आ जाती है और आपकी जो लाइनिंग होती है, म्यूकस लाइनिंग, या आपकी जितना भी जीआईटी है उसको क्या कर लेती है? लाइन कर लेती है। और लाइन करने के बाद आपका ऊपर से कोई भी पैथोजन या antigen आता है वो आपकी इधर बैठना चाहेगा कि मैं यहां पर बैठकर इन्फेक्शन काज करूं, तो ये उसको वहां पर नहीं बैठने देगी आपकी IgA, तो वो आपका यहां से मूव करता हुआ आपके एनएस के जरिए पैथोजन जो है ना वो रिलीज हो जाता है। इस तरह वो वहां पर इन्फेक्शन नहीं काज कर सकता। तो इस तरह आपकी IgA बनती है, इस तरह दाखिल होती है और इस तरह आपके जीआईटी को सेव करती है और इसी तरह रेस्पिरेटरी सिस्टम को भी ये क्या करती है? सेव करती है। समझ आ गई चीज? मैं इसको रिपीट कर दूं? चले मैं इसको दोबारा रिपीट करता हूं, इधर से ही रिपीट कर देता हूं, दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है, इसको रिपीट कर देता हूं इधर ही। क्या होता है कि आपकी जब ये बनती है, आपकी जब सर्कुलेशन में होती है, सर्कुलेशन में तो ये मोनोमर फॉर्म में होती है, सिंगल ऐसे होती है, और जब ये सेक्रीट होती है तो डाइमर फॉर्म में आ जाती है। डाइमर फॉर्म में आने के बाद ये आपके जीआईटी से एपिथेलियल सेल्स के जरिए गुजरती है। किस प्रोसेस के जरिए? ट्रांससाइटोसिस के जरिए। जब यहां से गुजरती है तो यहां से ये सेक्रेटरी कंपोनेंट भी उठा लेती है और इस सेक्रेटरी कंपोनेंट को ये यहां पर लगा देती है अपने एफसी पोर्शन पर। अब यहां पर लगा दिया, अब अंदर दाखिल हो गई। अब ये सेक्रेटरी कंपोनेंट इसको प्रोटीएज से बचाएगा कि उससे इसकी जो है ना लाइसिस नहीं होगी, टूट फूट का शिकार नहीं होगी। अंदर आके लाइनिंग को, म्यूकस को लाइन कर लेगा और कोई भी पैथोजन आएगा उसको यहाँ पर बैठने नहीं देगा और वो पैथोजन बाहर रिलीज हो जाएगा। तो इस तरह ये हमारी क्या करती है, हमें जीआईटी इंफेक्शन से बचाती होती
ये ब्लड में ही कन्वर्ट होगी जाके।
है। नहीं, ये डाइमर में आपकी जब सेक्रीट हो जाएगी आपकी तब ये जाके होगी,
सिक्रेशन के साथ ही इसकी कन्वर्जन
कन्वर्जन हो जाएगी, इसकी कन्वर्जन हो जाएगी। समझ आ गया? ये साफ कर दूं, साफ कर दूं? कर तो दिया है मैंने, मेरे ख्याल में थक गए आप लोग, हैं? नहीं थके? चलें, हम लोग कहां पे थे? Cross epithelial cells by transcytosis. अच्छा, एक तो ये बाहर बनती है और क्रॉस कर रही होती है, दूसरा प्रोसेस है ये प्रोड्यूस्ड इन जीआईटी, जीआईटी के अंदर भी बनती होती है। जीआईटी के अंदर कैसे बनती है, याद करें जरा, पेयर पैचेस याद है, हमने पहले पहले उसमें पढ़ा था कि अगर ये आपका स्टमक है तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन होती थी, और स्मॉल इंटेस्टाइन में मैंने कहा था कि ग्रुप ऑफ फोलिकल्स पड़े होते हैं जिनको हम क्या कहते थे, पेयर पैचेस। और पेयर पैचेस कौन से ऑर्गन्स थे, प्राइमरी या secondary? Peyer patches secondary organs थे। कौन से थे? सेकेंडरी ऑर्गन्स थे। और सेकेंडरी ऑर्गन्स का काम क्या होता है कि इनमें क्या पड़े होते हैं, बी सेल्स और टी सेल्स पड़े हुए होते हैं। क्या पड़े होते हैं? बी सेल्स और टी सेल। जब यहां से कोई भी आपकी क्या आएगी, antigen आएगी, आपका कोई भी पैथोजन आएगा, जब यहां से गुजरने लगेगा तो यहां पर आपके मैक्रोफेजेस पड़े होंगे, वो कहेंगे जनाब किधर जा रहे हैं, जरा हमारे साथ तो सलाम कर लें। तो वो इसको सलाम देगा, जैसे ही वो इसको सलाम देगा आपका मैक्रोफेज टी सेल को एक्टिव करेगा, टी सेल बी सेल को, और बी सेल किसके अंदर पड़े होते हैं, पेयर पैचेस के अंदर। बी सेल्स क्या बना देंगे आपका, आई जी ए बना देंगे। आपकी आई जी ए यहां पर भी बनती है, वो इस तरह भी लाइनिंग करती है, तो वो इस तरह भी आपके इंफेक्शंस नहीं होने देती। ये चीज समझ आ गई है पेयर पैचेस वाली? रिपीट करूं मैं इसको? मेरे ख्याल में आसान सा था, रिपीट करने की जरूरत नहीं है। और ये आपको जियार्डिया से बचाती है। कैसे? जियार्डिया क्या होता है, ये लिखा हुआ है, ये एक पैरासाइट होता है जो आपका डायरिया काज कराता है, जियार्डियासिस कराता होता है, ठीक है। तो अगर आपके ये नहीं होंगे, आईजीए नहीं होगी तो क्या हो जाएगी, डायरिया हो जाएगा, जियार्डियासिस हो जाएगी। तो ये वाला इन्फेक्ट कर देगा, अगर आईजी होगा तो ये इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा। अच्छा, मोस्ट प्रोड्यूस्ड एंटीबॉडी ओवरऑल। अच्छा मुझे ये बताएं, serum में सबसे ज्यादा कौन सी होती है antibody? IgG, IgG होती है serum में, लेकिन सबसे ज्यादा बनती कौन सी है? IgA, लेकिन ये serum में कम होती है। क्यों? क्यों ये serum में कम होती है?
की वजह से डायरिया
नहीं नहीं, IgA ज्यादा मिकदार में कहाँ पे होती है? जीआईटी और रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बनती तो ज्यादा है, लेकिन फिर वहां पे कन्वर्ट कर दी जाती है, इसलिए serum में इसकी मिकदार क्या होती है? कम होती है। लेकिन आपकी IgG कहाँ रह जाती है? Serum में, इसलिए उसकी serum में मिकदार क्या होती है? ज्यादा होती है। अच्छा, रिलीज्ड इनटू सेक्रीशंस, आपके जो टीयर्स होते हैं, आंसू, जो आप लोग कीमती कीमती आंसू लोगों के लिए बहाते हैं, ये ये टीयर्स में भी होती है। आपका जो सलाइवा होता है, सलाइवा में भी होती है। कुछ लोग तो झूठ मूठ के आंसू बहाते हैं, तो उसके बाद क्या क्रोकोडाइल टीयर्स जो है ना बहाते हैं। और कुछ जो है ना ये आपकी म्यूकस में हमने अभी पढ़ा है कि आपकी जीआईटी की जो म्यूकस होती है उसमें भी आपकी जो क्या होती है, आपकी IgA होती है। एंड ब्रेस्ट मिल्क, ये मैंने बताया कि जब मम्मा जो है ना वो ब्रेस्ट फीडिंग करती है इन्फेंट को, तो उसके ब्रेस्ट फीडिंग में कौन सी antigen होती है? IgA होती है। तो वो बच्चे की आपके ये जो स्टमक है उसकी जो जीआईटी जितना भी होता है उसको क्या कर लेती है, ये वहां पे प्रोटेक्ट कर लेती है, लाइनिंग कर लेती है और यहां पर कोई इंफेक्शन नहीं होने देती। लेकिन अगर आप जो है ना बच्चे को फार्मूला मिल्क दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं? फार्मूला मिल्क क्या होता है? हैं? फार्मूला मिल्क क्या होता है? एक तो होती है भाई ब्रेस्ट फीडिंग के नेचुरल फीडिंग जो बच्चा करता है मम्मा से, और एक होता है फार्मूला मिल्क जो हम आर्टिफिशियल जो मिल्क बाहर से लेते हैं, ये फार्मूला मिल्क होता है, ठीक है। अगर हम बच्चे बच्चे को फार्मूला मिल्क देंगे तो क्या उसमें IgA होगी? नहीं होगी। तो क्या वो इसको लाइनिंग करेगी? नहीं करेगी। तो क्या बच्चा अपनी IgA बना रहा होता है? नहीं, शुरू शुरू में अपनी एंटीबॉडीज तो बनाता ही नहीं है। तो बच्चे को क्या हो जाएगा? डायरिया हो जाएगा, वोमिटिंग होगी उसको, और साथ में क्या होगी? डायरिया वगैरह उसको हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह अगर आप बच्चे को फार्मूला मिल्क दे रहे होते हैं तो बच्चे को डायरिया के चांसेस ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ब्रेस्ट फीडिंग जो है ना वो क्या होती है? बेस्ट होती है, क्योंकि उसमें क्या होते हैं, आपकी IgA होती है, तो वो बच्चे को क्या करती है? प्रोटेक्ट करती होती है, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थी। Picks up secretory component from epithelial cells which protects the FC portion from lumen proteases। ये बात मेरे ख्याल में मैंने पहले कर दी है, बुक वाले ने इस चीजों को ऊपर नीचे करके लिखा है। कोई चीज रह गई हो या कोई चीज समझ ना आई हो आप लोगों को, आ गई है? मैं देख लूं कि कोई चीज रह ना गई हो आप लोगों की ना, सारे कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। और इसी तरह ये बच्चे को जो है ना, अगर आप मम्मा जो है ना ब्रेस्ट फीडिंग नहीं कर रही तो इसी तरह उसको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन भी हो सकते हैं। नमूनिया उसी बच्चे को होगा, ठीक है, उसको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के दूसरे इन्फेक्शन उसी बच्चे को होंगे, डायरिया उसी बच्चे को होगा जिसको फार्मूला मिल्क दिया जा रहा होगा, उसको ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करा रही होंगी, तो ये सारी चीजें होती है, ठीक है। समझ आ गया है? IgA, IgG और IgM तीनों समझ आ गई है। ये मैं इस लेक्चर को यहाँ पे सेव कर लूँ क्योंकि आप लोग ऊपर देख सकते हैं 55 मिनट्स का हो गया, टू मच लेंथी हो गया है। इसको सेव कर लूँ तो बाकी जो तीन दो तीन बचती हैं वो फिर हम पढ़ते हैं, ठीक है। या फिर जाने दो इसको एक घंटा बीस तीस मिनट पे,
टाइम दे के हम कहते हैं कि लेक्चर बड़ा लंबा है।
चले मैं इसको सेव कर लेता हूँ।